dalmakhani हमारे इंडियन वेजिटेरियन कुजीन की जान। घर पे बनाते हैं, जल्दी बनेगी, tasty बनेगी और हाइजीनिक तो होगी ही। तो इसके लिए मैंने ¾th cup दाल ली है, Urad sabut daal, और मैंने लिया है ¼th cup Rajma. इसको हमने अच्छे से धोना है। अच्छे से का मतलब है कि कम से कम छः सात बार इसको मल मल के ऐसे वॉश करना है और उसके बाद इसको रात भर भीगने के लिए छोड़ देना है। So good night, see you in the morning. सुबह हो गई मामू। <laughs> दाल हमारी रेडी हो गई है और ये देखो, ये इस तरह से हमारी दाल हो जाएगी। सुबह तक फूल कर दाल हो जाती है ऐसे। अब आप इसको वापस से मल कर पानी इसका फेंक दीजिए। और ये दाल हमने कुकर में डाल ली है। कुकर में दाल डालने के बाद मैंने इसमें डाला है चॉप्ड गार्लिक। हाँ, बाद में हम इसमें गार्लिक का तड़का नहीं लगाएंगे, तो चॉप्ड गार्लिक डाला है, एक बड़ी इलायची और तीन चार Clove के टुकड़े डाल लीजिए और लगभग 50 ग्राम इसमें हमने Butter यूज़ किया है। Butter डाल दिया और साथ में डाला है नमक। नमक थोड़ा कम डालेंगे क्योंकि इसमें डिफरेंट स्टेजेस पे बार बार Butter डलेगा तो नमक कहीं ज़्यादा ना हो जाए। अब हम साथ के साथ इसके तड़के का इंतज़ाम कर लेते हैं। हमने पैन में तेल डाला है और उसके बाद Butter डालेंगे ताकि Butter जले नहीं, और बीच में डाल दिया जीरा। जीरे को हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज, चॉप्ड अनियन। चॉप्ड अनियन डालने के बाद इसको अच्छे से भून लेंगे। जब प्याज थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तो उसके बीच में मैं डालूँगी ते, दो तेज़ पत्ता और साथ ही साथ डालूँगी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। उसके बाद आप इसको दोबारा भूनेंगे। जब अनियन ऐसे हल्का ब्राउन हो जाएगा तो हम उसमें ऐड करेंगे Red chilly powder और साथ ही साथ डालेंगे हम हल्दी पाउडर और सूखा धनिया पाउडर डालेंगे हम इसमें करीब करीब एक चम्मच और इसको अच्छे से मिला लेंगे। इससे क्या होता है, धनिया कच्चा नहीं रहता और धनिया अच्छे से भुन जाता है। अभी देखो तेल ऊपर आने लग गया है, इसका मतलब है कि हमारा प्याज भुन चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चॉप्ड टमाटोज़। आप चाहें तो बहुत बारीक टमाटोज़ काट सकते हैं, मैंने रफली चॉप किए हैं। और उसके बाद हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे।
पाम के साथ रगड़ रगड़ के। पानी ऐड कर दिया है मैंने थोड़ा सा इसमें और इसको हम ढक के रख देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करना है एट दिस पॉइंट ना, ताकि टमाटर जल्दी से गल जाएं। खोल के देख लेते हैं एक बारी। चलो अब हम दाल देख लेते हैं, हमारी दाल गली के नहीं गली। दाल ऑलमोस्ट गल चुकी है। ये अराउंड मैंने फोर टू फाइव विसल्स दिलवाई हैं जिसमें मेरी दाल गल चुकी है। तड़का भी हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं, अदरक, आप चाहो तो अदरक को टमाटर के साथ पहले पीस कर भी डाल सकते हो, पर मैं पीस कर नहीं डाला हुआ, क्योंकि ऐसे जब हम मसाला बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अलग आता है, बहुत अच्छा आता है। Now I am adding garam masala. Garam masala add करने के बाद इसको और ज़्यादा हम मिक्स कर लेंगे। देखो आपका टमाटर बिल्कुल मुशी हो गया है और काफ़ी अच्छी खुशबू भी आने लग जाती है। और ये देखो इसने Oil भी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। अब इसको हमने वापस दाल में मिक्स कर दिया। दाल में मिक्स करने के बाद मैं क्या करूँगी, मैं ना दाल को एक विसल और दिलवाऊँगी, जिससे कि मसाला दाल में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, at this point you need to add water. अब बहुत सारा पानी मिला दीजिए और बहुत सारा इसमें Butter मिला दीजिए। ये मिलाने के बाद आपने कैंडी क्रश ऑन करो और खेलना शुरू कर दो, क्योंकि इसको आपने गैस पे छोड़ देना है, ठीक है, ताकि ये बहुत अच्छी तरह से कड़ जाए दाल ना Butter और पानी में। ये भी नहीं है कि ध्यान ही नहीं देना बिल्कुल भी, ऑब्वियसली पानी ना ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें एक एक्स्ट्रा तड़का लगाएंगे, जिसमें मैंने फिर से Oil लिया है, Butter लिया है और मैं इसमें डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है और आप चाहो तो करो, नहीं चाहो तो मत करो। साथ में मैंने कसूरी मेथी ले ली है और इसके बाद इस तड़के को हम डाल देंगे दाल के ऊपर। इससे कलर भी अच्छा आएगा और एक एक्स्ट्रा तड़का लग जाएगा। रेस्ट ये वाला तड़का बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको आप चाहो तो लगाना, कोई मेहमान आए हो तो आप लगा सकते हो, घर में बनानी है तो ज़रूरत नहीं है घर में खाने के लिए। और इसको बहुत अच्छे से बॉयल दे दो। बॉयल इसलिए देना है हमने ताकि ये अच्छे से कड़ जाए। ये दाल ना जितनी ज़्यादा कड़ती है उतनी ज़्यादा tasty बनती है। Now I have garnished this dal with cream, butter and obviously garnishing की जान मेरा धनिया। इस recipe को ट्राई कीजिए एंड I am sure आप नेक्स्ट टाइम से dalmakhani घर पे बनाओगे, बाहर से नहीं मंगवाओगे।